नवाज शरीफ के जन्मदिन और उनकी नातिन के निकाह के मौके पर लाहौर पहुंचकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सबको अचरज में डाल दिया। किसी ने सरप्राइज डिप्लोमेसी कहा तो किसी ने मोदी का मास्टर स्ट्रोक कहा, लेकिन बदले में पाकिस्तानी आतंकियों ने पठानकोट का हमला दिया। इन्हीं तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वाजपेयी सरकार में विदेश मंत्री रहे Yashwant Sinha जी। यशवंत जी, AajTak में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
यशवंत जी, एक तरफ तो पाकिस्तान के साथ दोस्ती की बात की जाती है, खुद नरेंद्र मोदी वहां पे पहुंचे लाहौर में, लेकिन दूसरी एवज पठानकोट पे हमला किया जाता है। किस ढंग से देखते हैं इसको?
देखिए, भारत और पाकिस्तान के जो सत्तर साल के रिश्ते रहे हैं उसका अगर किसी ने भी कोई अध्ययन किया है तो एक बात बिल्कुल साफ झलक कर आती है सामने, और वो ये है कि ये इन दोनों देशों का रिश्ता बहुत ही खतरनाक मोड़ पर बराबर आता है, हर दिन हर घंटे, और कभी भी कोई एक्सीडेंट हो सकता है। तो इसलिए आप कहते हैं कि लाहौर गए तो उसके बाद पठानकोट हुआ, वाजपेयी जी जब लाहौर गए थे तो कारगिल हुआ, उन्होंने जब मुशर्रफ को आगरे बुलाया तो उसके बाद पार्लियामेंट के ऊपर अटैक हुआ। तो इस तरह की घटनाएं घटती रही हैं और इसीलिए पाकिस्तान से डील करते वक्त हमको इस इतिहास को याद रखना बहुत ज़रूरी है। अब आज के दिन क्या स्थिति है पठानकोट के बाद? आज के दिन स्थिति ये है कि एक बहुत बड़ा तबका इस देश में है जो ये कह रहा है कि बातचीत जारी रहनी चाहिए। केवल एक पठानकोट की घटना घट गई तो इसलिए बातचीत को नकारना नहीं चाहिए, बातचीत जारी रहनी चाहिए। और बहुत कम लोग हैं, जिसमें मैं मैं अपने को गिनता हूं, शायद मैं अकेला हूं, जो ये बराबर से कहता रहा है कि पाकिस्तान से बातचीत का कोई नतीजा कभी भी निकलने वाला नहीं है, इसलिए पाकिस्तान से बातचीत नहीं करनी चाहिए। अब ये दो पार्ट हैं, बीच में खाई है। जो भी सरकार होगी उसको चुनना होगा कि हम इस रास्ते जाएंगे या दूसरे रास्ते जाएंगे। अगर हम इस रास्ते जाते हैं, बातचीत के रास्ते, तो इस तरह के एक्सीडेंट, इस तरह के आक्रमण, इस तरह की त्रासदी होती रहेगी और आपको दिल मजबूत करके कहना पड़ेगा कि कुछ भी हो हम पाकिस्तान के साथ बातचीत करते रहे। मेरे रास्ते चलेंगे तो कोई तकलीफ आपको नहीं होगी, क्योंकि कोई बातचीत ही नहीं हो रही है, इसलिए आज हम आप, आप हमारे पास नहीं आते। एक ही बात मैं जोर दे के कहना चाहूंगा कि हमारे रास्ते चलने पर यह बहुत आवश्यक है कि भारत देश, भारत की सरकार ये सुनिश्चित करे कि हम अपने ऊपर आतंकवादी हमला नहीं होने देंगे। कम what may, जितनी भी हमको राशि खर्च करनी पड़े, जो भी इंतजामात करना पड़े, हम अपने ऊपर आतंकी हमला नहीं होने देंगे। ये करिए और आराम से फिर रहिए अपने घर में।
पर यशवंत जी, स्पेसिफिक इनपुट होने के बाद होने के बावजूद भी एयरबेस में आतंकी घुस गए, नुकसान हुआ, हमारे जवान मारे गए, तो आपको लगता है कहीं मोदी सरकार इसमें चूक है बहुत बड़ी?
देखिए, अभी ऑपरेशन चल रहा है, जैसे हम लोग बातचीत कर रहे हैं, इसलिए अभी कोई इस पर टिप्पणी करना उचित नहीं होगा। लेकिन मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि हर भारत का जवान, भारत के फौज का अफसर, भारत के नागरिक माने मारे जाते हैं तो वो हम सब के लिए एक बहुत गंभीर चुनौती पैदा करके वो परिस्थिति आती है। बहुत ही तकलीफ की बात है कि हमारे लोग मारे जा रहे हैं, नहीं मारे जाने चाहिए। और ख़ास करके पठानकोट के मामले में जब एक दिन पहले जिस एसपी की गाड़ी पकड़ी उन लोगों ने, उसने कहा कि आतंकवादी घुस आए हैं, उसके बाद भी इस तरह का प्रिकॉशन नहीं लिया गया, इंतज़ाम नहीं किया गया, ये मुझे लगता है कभी ना कभी इंक्वायरी का विषय है।
तो किसका फेलियर है? केंद्र सरकार का फेलियर है, किसका फेलियर है? अगर इतनी सब जानकारी होने के बावजूद भी तुरंत कार्रवाई नहीं की गई और एयर बेस बेस तक लोग पहुंच गए आतंकी।
नहीं, यही मैं कह रहा हूं ना आपसे कि इसकी जब जांच होगी तो सारे तथ्य सामने आएंगे। मैं ये कह रहा हूं कि सरकार का फ़र्ज़ क्या बनता है? सरकार का फ़र्ज़ बनता है कि जितनी हमारी एजेंसियां हैं, जितने हमारे सुरक्षा बल हैं, उनको हम कहें कि हमारे देश के ऊपर आतंकी हमला नहीं होना चाहिए। और ये मैं कोई थोथी दलील नहीं दे रहा हूँ। जितना इंतज़ाम करना था उतना इंतज़ाम करके अमेरिका ने तो आज तक सुनिश्चित किया हुआ है कि उसके देश में आतंकी हमला दोबारा नहीं होगा और ना हुआ। तो इसलिए ऐसा किया जा सकता है। और ख़ास करके भारत के मामले में, क्योंकि हम तो 25-30 साल से आतंकवाद के शिकार रहे हैं और पाकिस्तान की सीमा से आतंकवाद भारत में पनपता रहा है, तो इसलिए हमको तो अब तक कर लेना चाहिए था। और मैं मानता हूं कि ये निश्चित रूप से हमारी कमजोरी है एक देश के नाते, चाहे जो भी सरकार हो, कि हम इस तरह का इंतजाम नहीं कर पाए।
तो जबकि मोदी बड़े सख्त एडमिनिस्ट्रेटर माने जाते थे, कहा जाता था कि बंदूक गोलियों की आवाज़ के बीच में आवाज़ें सुनाई नहीं देती। सुषमा स्वराज ने कहा एक सर काटेंगे तो दस सर लेके आएंगे, तो उसके अगर इंतजाम नहीं कर पा रहे हैं तो आपको लगता है कि मोदी सरकार की नाकामी बहुत बड़ी नाकामी है?
नहीं, मोदी सरकार तो बातचीत कर रही है ना। उन्होंने ज़रूर ये कहा था कि गोली की आवाज़ में बोली की आवाज़ दब जाएगी, लेकिन अब वो अब कोशिश ये कर रहे हैं कि गोली चले लेकिन बोली की आवाज़ उसके ऊपर हो।
होगा कि नहीं होगा भगवान जाने, लेकिन इसको कहने में मुझे लगता है कि तनिक भी मुझे संकोच नहीं होगा कि नीति में परिवर्तन हुआ है, पॉलिसी बदली है। किस कारण बदली है मैं उसके, उसको नहीं जानता हूं, लेकिन पॉलिसी बदली है। जो बातें हम कहते रहे, और आपको याद होगा कि वाजपेयी सरकार में मैं केवल विदेश मंत्री रहा, यही मेरा अनुभव नहीं है, मैं एक तरह से पार्टी का प्रवक्ता था विदेश मामलों में के मामले में पूरे 2004 से लेकर 2014 तक।
कहा जाता है टेरर और टॉक साथ साथ नहीं चल सकते, उस टाइम आप लोगों की पॉलिसी थी वाजपेयी जी के।
तो उस समय ये कह, कहते थे हम लोग, और जब मनमोहन सिंह लौट कर आए शर्म एल शेख से, तो पार्लियामेंट में लोकसभा में मैं ही बोल रहा था पार्टी की तरफ से, और मुझे अभी भी याद है कि मैंने कहा था कि सातों समंदर का पानी उस दाग को नहीं धो पाएगा जो आप शर्म अल शेख में भारत के ऊपर लगाकर आए हैं। ये सब बातें हम लोगों ने कही, आज वो सब बातें हमारे बारे में कही जा रही हैं।
तो ऐसा क्यों यशवंत जी कि नीति में बदलाव जो हुआ ये सही है या गलत है? जो आप कह रहे हैं कि नीति में बदलाव हुआ है, अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम में ये कहा जाता था टेरर और टॉक साथ नहीं चल सकते, पाकिस्तान को जमीन पे कुछ करके दिखाना पड़ेगा। तो आपको जो नीति की बात करें कि बदलाव हुआ है, क्या ये सही है बदलाव या गलत है?
देखिए, अटल जी के टाइम में भी नीति में उतार चढ़ाव हुआ था, तभी ना हम बात करते हैं कि लाहौर का उत्तर उन्होंने कारगिल से दिया और पार्लियामेंट अटैक से दिया, आगरे का जवाब। लेकिन अंत अंत तक, उस रेजीम के अंत आते आते तक अटल जी भी इस निष्कर्ष पर पहुंच चुके थे कि बातचीत उसी हालत में होगी जबकि आतंकवाद समाप्त होगा। और इस्लामाबाद में जनवरी 2004 में हम लोगों ने यही हासिल किया। वो लिखित है कि पाकिस्तान अपनी भूमि का या जो भूमि उसके नियंत्रण में है उसका इस्तेमाल भारत में आतंक के लिए नहीं होने देगा। उस समय पाकिस्तान ने नहीं कहा नॉन स्टेट एक्टर्स के ऊपर हमारा कोई कंट्रोल नहीं है। मुशर्रफ कह सकते थे ना कि भाई इतना नहीं हम कहेंगे कि नॉन स्टेट एक्टर्स को छोड़कर, उसमें तो ऐसा नहीं लिखा हुआ है। लेकिन पाकिस्तान हर लिखित समझौते से भी निकलने की कोशिश करता है और 2004 के समझौते से वो इस तरह निकल गया कि उसने कहा कि भाई ये तो नॉन स्टेट एक्टर्स हैं, हम क्या करें। तो नॉन स्टेट एक्टर्स पाकिस्तान की धरती पर अगर हाफिज सईद जैसा आदमी घूम रहा है, आग उगल रहा है, विष उगल रहा है भारत के खिलाफ, तो उसके लिए पाकिस्तान ही जिम्मेदार है ना। अगर मुंबई के ऊपर जो आक्रमण हुआ 2008 में और आज सात साल बीतने के बाद भी एक भी व्यक्ति को पाकिस्तान में इसके लिए दोषी नहीं करार किया गया है, दंडित करने की बात तो दूर रही, तो ये तो हम सबके आंख के सामने है। तो हम मुंबई को भूल गए, कल हम पठानकोट को भूल जाएंगे। और पाकिस्तान क्या कहता है? वो कहता है आगे बढ़ो।
हर घटना के बाद पाकिस्तान कहता है आगे बढ़ो, आगे की तरफ देखो, पीछे को भूल जाओ, तो मुंबई को भूल जाओ, पठानकोट को भूल जाओ, पार्लियामेंट के ऊपर अटैक को भूल जाओ, सब कुछ भूल जाओ और बात करते रहो। ये पाकिस्तान क्यों कहता है बातचीत करते रहो? क्योंकि पाकिस्तान को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इससे इज्जत मिलती है कि पाकिस्तान भारत आपस में बातचीत कर रहे हैं।
तो भारत क्यों विश्वास करता है यशवंत जी उनके ऊपर? अगर ये सब
नहीं करना चाहिए। मैं तो यही कह रहा हूं आपसे जोर देके, सत्तर साल का इतिहास है कि पाकिस्तान अपने एक भी वादे पर कायम नहीं रहा है।
तो ऐसा कोई वजह नहीं है कि पाकिस्तान ने ऐसा क्या कर दिया यशवंत जी कि उन पर विश्वास किया जाए।
देखिए,
आपको लगता है जो नीति है भारत की, मोदी सरकार की, वो सही है? ये बदलाव रुख जो है पाकिस्तान के प्रति।
नहीं, हर सरकार,
यशवंत जी, एक सवाल ये भी उठता है कि कहीं ना कहीं मोदी सरकार में विदेश मंत्रालय काफी कमजोर हुआ है। सुषमा स्वराज उतने इफेक्टिव विदेश मंत्री ने जितना आप वाजपेयी जी के टाइम में आप होते थे, जसवंत सिंह जी होते थे।
अब तुलना तो मैं नहीं करूंगा, लेकिन मैं सोच रहा था कि शायद विदेश मंत्री नहीं है, वो तो विदेशी भारतीयों के मंत्री हैं। एनआरआईज, एक ओवरसीज इंडियंस का ये होता था ना, उनके जितने बयान वगैरह आते हैं जनरली उसी से गीता वापस आएगी, उसके परिवार से मिलाएंगे, इस तरह की बातचीत। और कितनी भूमिका वो निभा रही हैं विदेश मामलों में, इसकी बहुत जानकारी सामने नहीं आती है।
क्या कमजोर हुआ है विदेश मंत्रालय इस सरकार के अंदर, जो विदेश मंत्रालय की अहमियत हुआ करती थी?
देखिए, देश का प्रधानमंत्री जो है वो पंडित नेहरू के टाइम से आज तक विदेश, विदेश मामले में और विदेश मंत्रालय में बहुत रुचि रखता है, लेकिन एक कोऑर्डिनेशन, एक समन्वय बनता है जिसमें प्रधानमंत्री भी अपनी भूमिका में रहें और विदेश मंत्री भी अपनी भूमिका में रहें, और ये समन्वय अगर बना के चला जाता है तो दोनों की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। अगर समन्वय कहीं ना कहीं एक ढीला पड़ता है तो फिर महत्व घटता है विदेश मंत्रालय का।
तो घटा है आपको लगता है इस सरकार में?
नहीं, अब मैं क्या, आप जानते हैं क्या स्थिति है, मुझसे क्यों कहवा रहे हैं?
नहीं, फिर भी क्योंकि आप विदेश मंत्री रहे हैं, आपने, आपका अनुभव है विदेश मंत्रालय का,
नहीं, विदेश मंत्री नहीं, नहीं है, बिल्कुल है, ज़रूर है।
तो आप कैसे देखते हैं, मतलब क्या कमतर हुआ है?
नहीं, मैं सिर्फ इतना, मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि अटल जी के टाइम में कोई भी ऐसी महत्वपूर्ण घटना नहीं घटी, कोई भी महत्वपूर्ण मीटिंग नहीं हुई दुनिया के दूसरे देशों के प्रतिनिधियों के साथ जिसमें मैं स्वयं मौजूद नहीं था, या अटल जी ये नहीं कहते थे कि आप चलो मेरे साथ, आप भी रहो। इसी से आप जजमेंट कर लीजिए।
बड़ी खबर इस वक्त ये आ रही है कि ये और भी बड़ा आतंकवादी हमला हो सकता था। गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने यह बयान दिया है कि ये बड़ा आतंकवादी हमला हो सकता था। खुफिया एजेंसी।